नमस्कार जेहिंद स्वागत है आपका study lovers family में और आज के इस वीडियो में हम biology में biology से related digestive system हम discuss करने वाले हैं तो important है हमारे सरीर के लिए भी important है और सभी परतियोगी परिक्षाओं के लिए भी काफी जादा important fact आपको देखने को मिलेंगे तो आसान भासा में हम समझेंगे इसको तो सुरू कर लेते हैं सबसे पहले digestive system का जो हम एक part wise discuss करेंगे और last में इसका diagram से समझेंगे तो सबसे पहले हमारे सरीर में आहर नाल होती है जिसको हम elementary के नाल कहते हैं और यह सुरू हो जाती हमारे mouth से तो कुछ महतोपूर्ण, FAT मुग के बारे में, माउत के बारे में सबसे पहले तीन जोड़ी लार गरंथियां पाई जाती है जिन से लार निकलती है और लार जो है भुझन को पचाने में सहायक होती है तो सबसे पहली बात तो ये धिहन रखनी है कि कितनी जोड़ी तीन जोड़ी लार गरंतियां पाई जाती है तो भुजरन के कार्भो हेडृडरेट भक्षट कि कौन करते हैं तो एक ओग टाइलन एंजाइम प्लस एमाइलेज एंजाइम तो लार में टाइलिन और마र इमाइलेज एंजाइम पाये जाते हैं यह आपको धियान रखना है इसके अलावा लार में उपस्थी नीस लैसोजाइ जीवाणों को नस्ट करने का कार्या करता है तो यह लाश्वाणों को नस्ट करने का काम करता है यह इंपोर्टेंट है अब दूसरा जो यह अपको मुह के बारे में धिहन रखने हैं और मुह के अंदर, अब अगला पाठ हमारा दांत, दांत भी हमारे पाचन में सहायक होते हैं, इसलिए दांत को भी पढ़ना जुरूरी है, मुह में चार प्रकार के दांत पाये जाते हैं, ये सभी को पता होगा, कृंतक हम इनको बोलते हैं, क्रिंतक हो गया, और दूसरा रदनक, अगर चवरनक और चवरनक यानि करिंतक को इंसाइजर हो गया कैनाइन हो गया प्री मोलर हो गया और मोलर हो गया करिंतक जो है काटने वाक उतरने का कारे करते हैं और कैनाइन जो है चीर फाड बिसेस कर मांस खाने के लिए ये काम करते हैं और भोजन को पीसने का काम होता है प से बारा बर्स तक के बच्चों के लिए इंसाइजर जो है दो दो होते हैं और टू बाइटू इसलिए लिखा है कि दो उपर होते हैं दो नीचे होते हैं ऐसे ही कैनाइन वन बाइवन होते हैं एक उपर एक नीचे और प्री मोलर जो है नहीं होते हैं छोटे बच्चों में और पार्मोलर जो है ये भी 2.2 होते हैं तो कुल मिलाकर अगर ये देखा जाए तो कैसे होगा? ये 2.1 तो 10 plus 10, 20 हो जाते है total किसोर अवस्ता में किसोर में क्या होता है 13 से 19 वर्स में incisor 2x2 हो गया कैनाइन 1x1 हो गया pre molar 2x2 हो गया और molar 2x2 हो गया तो इन्टु 2 इसको करेंगे तो यह 28 हो जाता है और वयस्क जो है वयस्क विक्ति में incisor 2x2 कहना है यहां पर pre molar 2x2 यह धियान रखना है कि बच्चों में pre molar नहीं होते हैं और जो किसोर होते हैं उन में molar 2 होते हैं 2x2 होते हैं और वयस्क होने पर molar 3x3 हो जाते हैं तो यहां पर 32 हो जाएंगे टोटल जान तो फॉर्मुला यह हो गया 2-1-2-3 जो एक वयस्क विक्ति का फॉर्मुला हो गया वो 2-1-2-3 हो गया यह आपको दिहान रखना है अब यह के बच्चों में 20 दांत पाए जाते हैं जिने दूद के दांत कहते हैं तो जो बच्चे होते हैं बच्चों में कुल 20 दांत पाए जाते हैं जिने बाई दांत होते हैं वैस्क मनुस्य में आठ इंसाइजर होते हैं चार के नाइन होते हैं आठ प्री मोलर होते हैं और बारा मोलर होते हैं ये पाए जाते हैं मनुस्य के लाइफ में टीथ दो बार आते हैं इसलिए दूई बार दंती या डाइफो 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 गर्द में लगे होते हैं इसलिए गर्द धंति कहलाते हैं तो गर्द धंति हो गया विसम धंति हो गया और और एक तरह से दूई बार धंति यography या दो बार दनत आते हैं और नोट रखनी है ये बाते हैं आपको धंतों का जो एनेमल होता है सरीर का सबसे कठोर पदार्थ होता है और हाती दांत टस्क उपरी करिंतक जो हमारा है अपर इंसाइजर दांत होता है यानि हाती का जो दांत होता है जो बहार दिखता है आपको वो उपरी करिंतक होता है साकाहरियों में रदनक कैनाइन टीत अनुपस्तित एपसेंट होता है इसके इस्तान पर ए पाया जाता है जिसे दंतावकास कहते हैं आगे बढ़ते हैं अब अगला जो इंपोर्टेंट पॉइंट है बच्चों में अगर चवर्नक प्रिमोलर टीथ पूनत है अनुपस्तित होता है यह हम डिसकस कर चुके हैं किसूर में चार चवर्नक दांत एपसेंट होते हैं जिनें अकलदाड कहते हैं जो कि एक रसे किसूर अवस्ता कहतम होने के बाद सुरू होते हैं इसके अलावा अगला जो पार्ट हमारा है गरसनी हम पढ़ेंगे फैरिंक्स हम इसे कहते हैं फैरिंक्स गरसनी तो गरसनी के बारे में डिटेल से समझते हैं गरसनाल गरसिका वा स्वास नाल है ग्रसिका है और स्वासनाल जो हमारी है इसके संयुक्त छित्र को गरसनी कहते हैं गरसनी में काकलक अलजिवा नामक रचना लटकी रहती है काकलक बोलो या अली जिवाक बोलो तो नामक रचना लटकी रहती है जो भोजन करते समय पानी पीते समय आंत्रिक नासा छिद् बंद करने का कारे करती है आंतरिक नासा चिद्रों को बंद करने का कारे करती है अली जिवा तो यह आपको ध्यान रखनी है अब अगला है ग्रास नाल या ग्रसिका इसो फेगस भी हम इसे कहते हैं इसो फेगस इसका काम क्या है यह ध्यान रखे एक पॉइंट ग्रसिका आहर का वह भाग है जिसमें भोजन का बिलकुल भी पाचन नहीं होता है केवल क्या करती है यह भोजन को नीचे पहुंचाने का का इसोफेगस से भोजन जो है स्टोमक में जाता है इतना ही काम इसका है लेकिन यहां पर भोजन का पाचन बिलकुल नहीं होता है क्वेस्टन पूछा Pepsin क्या करता है प्रोटीन का पाचन करता है तो ध्यान कैसे रख लखते है P4 Pepsin P4 Pportin पुछा जा सकता है कि Pepsin Enzyme किस का पाचन करता है तो प्रोटीन का पाचन करता है और अमासर में ऊपसे तरहilaRanin Enzoin जो है ये दूद को दही में बदलता है तो रेनिन एंजाइम क्या करता है दूद को दही में बदलता है आप देखें दूद जो है घुलंसील प्रोटीन कैसीनोजन इसमें होता है और रेनिन एंजाइम से अगर ये रियक्ट करता है तो क्या हो जाता है दही अगुलंसील प्रोटीन कैसीन बन जाता है तो ये आपको पर ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं बच्चों में अंजाइम पाया जाता है जब कि सरीर में रादिन अन्जाइम पाया जाता है जो कि दूद को पचाने में strengal का निर्मान होने लगता है वयस्कों में क्या होगा हमारे सरीर में हर्ड्रोक्लोरिक एसिड बनने लगता है और HCL का निर्माण जो है अमासे में उपस्तित अमलिय कोसिकों के द्वारा होता है तो HCL का निर्माण कैसे होता है कि हमारे अमासे में ही अमलिय कोसिकां होती है उनके द्वारा होती है और अगर आपसे ये पूछा जाए कि हमारे सरीर में HCL का निर्मार कहाँ पर होता है तो ये भी अमासे में होता है ये आपको धियान रखना है अमासे में उपस्तित मुठ्य कोसिका या जाए भोजन कोसिका है निस्क्रिया एंजाइम पेपसिनोजन का सरावन करती है तो पेपसिनोजन का सरावन भी कहां मुटा मुटा अमासे में ही होता है ये भी आपको धियान रखना है अमासे के चारों और उपस्तित सलिस्मा की जिली म्यूकस मेंब्रेन अमासे को स्वपाचन से रोकती है तो म्यूकस मेंब्रेन जो होती है वो अमासे को स्वपाचन से रोकती है यानि स्वतह पाचन करने से रोकती है अगला जो पार्ट है अगला पार्ट हमारे पास है छोटी आंत, small intestine, तो small intestine के ये भाग हैं, गिरहनी हो गया, duodenum इसको बोलते हैं, अगर चुदरांत, जिजोनियम इसको बोलते हैं, और ileum जो है, चुदरांत हो गया, इसको ileum कहते हैं, तो ileum, duodenum और जिजोनम, ये एक तरह से तीन सरचनाएं, जो हैं, छोटी आंत के ही भाग हैं, तो छोटी आंत के भाग हैं ये, अब यहाँ पर देखिए, इनके क्या कारे होते हैं, छोटी आंत के गिरहनी वाले भाग में, भोजन का सबसे अधिक पाचन होता है, तो डियोडेनम में सबसे अधिक पाचन होता है, और गरहनी एक यू आकार की नलिखा होती है, जिसमें अगन्या से गरंथी लगी होती है, तो एंडो एंडोराइन भी है और अग्जोराइन भी है यानि ये क्या करती है एंजाइम को सीक्रेशन भी करती है और हर्मोन को भी सीक्रेट करती है तो यहाँ पर देखे, प्रोटियेज, कार्बोकसी पेप्टाइज और नुकली कमलन नुकली एज को पचाने वाले एंजाइम पाए जाते हैं तो यह क्या है जो पैंक्रियाज जूस है हमारा या अगनियासे रस है उसमें एमाइलेज, लाइपेज, प्रोटीएज, नुक्लिय जाते हैं इसलिए अगनियासे रस को पूर्ण पाचक रस, गम्पलीट डाइजिस्टीब जूस कहते हैं तो अगनियासे रस जो है, इसको हम पूर्ण पाचक रस भी कहते हैं वेरी इंपोर्टेंट है यह आपको नोट रखना है अब अगला पार्ट हम डिसकस करते हैं अगला हमारे पास है लीवर या यकरित सबसे इंपोर्टेंट है यकरित हमारा यकरित में क्या होता है बाइल जूस का निर्मान होता है यानि पितरस का निर्मान होता है पितरस का रहे हैं वो गॉल ब्लेडर में होता है पित्ता से में होता है पित्रस मल पदार्थों को पीला रंग परदान करता है तो जो मल पदार्थ हमारे पीले रंगे होते हैं वो बाइल जूस के कारण होता है बाइल जूस का कलर भी पीला होता है तता बसा का पाइसी करण करता है तो अगन्या से रस में सभी परकार के एंजाइम पाए जाते हैं अंतर है पितरस और अगन्या से रस में पितरस में ये धिहन रखना है कि कोई भी एंजाइम नहीं है इसमें और अगन्या से रस में सभी परकार के एंजाइम पाए जाते हैं पितरस में दो वर्णक पाए जाते हैं और बिली वर्डिन हरा रंग तो पित रसमे दो वर्णक पाये जाते हैं अब आगे देखिए सबसे important point यहां पर है यकरित के खराब हो जाने से पीलिया जो जॉइंडिस रोग हो जाता है अगर यकरित हमारा खराब हो जाता है तो क्या हो जाता है कामला जोइंडिस या पीलिया रोग हो जाता है तो यह आपको धियान रखना है आगे बढ़ते हैं और अब हम डिसकस कर लेते हैं बड़ी आंत चोटी आंत वा बड़ी आंत के मिलन स्थल पर एक अवशेसी अंग पाया जाता है जिसे क्रिमी रूपी परिशोशिका वर्मी फॉर्म एपेंडिक्स कहते हैं यानि एपेंडिक्स आप लोगों ने सुना होगा बहुत बार बोलते हैं कि एपेंडिक्स का ओपरेशन हो रहा है तो एपेंडिक्स जो होता है आपका ये क्या होता है एक छोटी आंथ चोटी आंथ और बड़ी आंथ तो छोटी आंथ और बड़ी आंथ को जहाँ पर मिलती है वहाँ पर एक सरचना पाई जाती है जिसे क्रिमी रूपी परिशोशिका कहते हैं या वर्मी फॉर्म अपेंडिक्स कहते हैं तो यह आपको यहाँ पर ध्यान रखना ह अब सिसी अंग है यह एक तरह से अब देखें बड़ी आंत में जलवा औसदी का अफसोषन होता है जल यानि पानी का अफसोषन बड़ी आंत में होगा और जो भी हम दवाईयां अगर लेते हैं तो उनका अफसोषन भी का होगा बड़ी आंत में होगा और इंपोर्टेंट है ये question बहुत बार पूछा जा गया है बड़ी आंत में इकोलाई जो है इस्तीरिया कोलाई नामक सहजीवी जिवाणू पाया जाता है इस्तीरिया कोलाई नामक सहजीवी जिवाणू जो है हमारे बड़ी आंत में पाया जाता है पचित भूजन मलासे में एकठा हो जाता है पचित भूजन जो है कहां रेक्टम हम मलासे को बोलते है तो मलासे में एकठा हो जाता है तथा अंत में गुदाद्वार जो एनस से विसरजित कर लिया जाता है अब आपको धिहन रखना है यहां से भूजन के जो पचित रूप है पचित रूप में मुह में भोजन बोलस कहलाता है अमाशे में काईम अमाशे में काईम हो गया और गिरहनी में काईल हो गया तो ये भोजन के पचित रूप है जब मुह में जितना पाचन हो जाएगा तो उसका नम बोलस हो जाएगा अमाशे में काईम हो जाएगा और गरहणी में काईल हो जाएगा अब आगे कुछ बातें आपको ध्यान रखना है चोटी आंथ की लंबाई हमेशा बड़ी आंथ से अधिक होती है चोटी आंथ बहुत लंबी होती है बड़ी आंथ से और बड़ी आंथ की मोटाई चोटी आंथ से अधिक होती है यानि मोटाई में बड़ी आंथ बड़ी है और लंबाई में चोटी आंथ तो यह धियान रखना है अब important है साकाहरियों के आहार नाल मांसाहरियों की तुलना में अधिक लंबी होती है साकाहरी जो प्राणी है उनकी आहार नाल मांसाहरियों की तुलना में अधिक लंबी होती है क्योंकि साकाहरी भोजन में सेलूलोज उपस्तित होता है जिसके पाचन के लिए अधिक लंबे आहरनाल की आवश्यक्ता होती है अब reason क्या है अगर पूशा जाए साकाहरीों के आहरनाल मांसारियों की तुलना में अधिक लंबी होती है क्योंकि साकाहरी भोजन के पाचन में क्योंकि भौजन में सललुलोज उपस्तित है और उसके पाचन के लिए अधिक लंबे आहर नाल की आवश्यक्ता होती है अगरा दिखे सललुलोज दुनिया में सबसे अधिकमात्रा में पाया जाने वाला पजार्त है यह पादपों की कोशिका भित्ती में पाया जाता है तो सेलूलोज क्या है सबसे आधिक मातरा में पाया जाता है और कोशिका भित्ती में यानि पादपों की कोशिका भित्ती जो है सेलूलोज की ही बनी होती है यह आपको ध्यान रखना है खरगोस सेलूलोज का पाचन ना होने के कारण अपने ही मल पदार्थ को वापस खा जाता है यह important है कि खरगोस क्या करता है अपने मल पदार्थ को खा जाता है reason क्या है क्योंकि सेलूलोज का पाचन उसमें नहीं हो पाता है इसलिए अपने ही मलपदार्द को वापस खा जाता है इस परक्रिया को स्वामल भूगिता कहते हैं स्वामल भूगिता या कैप्रो फैगी कहते हैं कैप्रो फैगी या स्वामल भूगिता खरगोश क्या करता है क्योंकि सेललोज का पाचन उसमें नहीं हो पाता है तो अपने ही मलपदार्द को वापस खा जाता है तो ये important fact होगे जो कि आपको ध्यान रखने हैं आपके health के point of view से भी important है कि कहाँ पर क्या चीज़ जीवीत अवस्ता में आहरनाल की लंबाई 5-6 मीटर होती है पच्चित भूजन में इसकेटॉल, इंडॉल, क्रिशॉल नामक रसायनों के बन जाने के कारण मलपदार्द से बदबू आती है तो हमेशा क्या होता है इसकेटॉल, इंडॉल और क्रिशॉल ये रसायन है इनके बन जाने के कारण मल्पदार्थ से बद्बू आती है आगे देखे आहर नालको सरीर की जैवरसायन परयोगसाला कहते हैं तो आहर नालको हम क्या कहते हैं जैवरसायन परयोगसाला कहते हैं तो अब हम फाइनली यहां पर डाइजेस्टिप सिस्टम का यहां पर थोड़ा सा डाइगराम देख ले है तो यह काकलक की रचना है यहां पर काकलक हो गया यह गरसनी हो गई हमारी यह गरसनी का मूँ है और यहां से क्या होता है भोजन जो है यह गरसनी जो है बंद कर देती जो नास अच्छी दिर वगेरा हमने पढ़ रहे थे वहां पर मूँ दांत यह तो आपको पताई है और य यहां से इसोफेगस से भोज़न, अमासे में गया, स्टोमक में, और इस्टोमक में जो है, भोजन के पाचन के पर गिरफिर, फिर सुरू हो जाएगी यहां से, और यह पिता से हो गया गॉल ब्लेडर जहां पर हमने पड़ा था कि पितासे में क्या होता है जो पैंक्रियाज जूस है उसका पितासे में क्या होगा सरक्षन होगा वो वहाँ पर जमा होगा यह अगनिया से होगे हमारा अगनिया से यह पैंक्रियाज है यह गरंती है जो कि क्या बलता है था कि जहां पर क्या बोला था कि बड़ी आँथ और छोटी आँथ एक तरह से मिलती है तो वहां पर क्या होगा किरिमी रूपी परिशोसिका हो गया बर्मी फॉर्म एपैंडिक्स हो गया या आपका मलास्य हो गया गुदादवार हो गया यह लार्ज इंटेस्ताइन हो गया तो यह पूरा लंबाई है न कि बड़ी आंत और छोटी आंत और हमेशा ये धियान रखना है कि छोटी आंत लंबाई में जादा है और बड़ी आंत मुटाई में जादा है तो ये आपको धियान रखना है तो ये हमारा डाइग्राम हो गया digestive system का तो मैं आसा करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा आप लोगों के एक तरह से easy way में आप लोगों ने सीखा होगा कुछ important facts आपको सीखने को मिले होगे और अगर कोई भी बात आपको लगता है कि समझ नहीं आई है कुछी भी तरह का doubt रहता है तो comment box में जरूर पूछें आपके सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और अगर आपको class पसंद आती है तो अपने दोस्तों से सहर करें और वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर चैनल पर नए हो तो subscribe कर दीजिएगा thanks a lot for listening मिलेंगे next वीडियो में तब तक के लिए जैहिन